जैहिं प्रिये दोस्तों, स्वागत है आप सबी का हमारी यूटूब चैनल जप्पीवन पर दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग नीबू पर हिंदी में नीबन्द लिखना और पढ़ना सिखेंगे लाइन नमबर वन नीबू एक रस्दार फल है जी हाँ दोस्तों, नीबू को हम लोग रोज यूज करते हैं अपने खाने में और यह एक रस्दार फल होता है लाइन नमबर टू यह स्वाद में खटा होता है नीबू जो है दोस्तों, इसका स्वाद खटा होता है लाइन नमबर थ्री नीबू हरे एवं पीले रंग का होता है दोस्तों, नीबू जब थोड़ा कच्चा होता है तो वह हरे रंग का होता है और जब वह पूरी तरह से रस से भर जाता है यानि कि पट जाता है तो वह बाहर से जो है पीले रंग का दिखाई देता है यानि कि पीले रंग का हो जाता है लाइन नमबर फूर इसका आकार लगभग गोल होता है वैसे तो सभी तरह के नीबू लगभग लगभग गोल ही होते हैं लेकिन कुछ नीबू जो है वह लंबे भी होते हैं थोड़े लंबे और गोल लाइन नमबर फाइव यह प्रतिक घर में इस्तेमाल किया जाता है दोस्तों नीबू एक ऐसा फल है जो शायरी कोई ऐसा घर हो जहां पर इसका इस्तेमाल ना किया जाता हो या हर एक घर में इस्तेमाल किया जाता है लाइन नमबर फूर नीवू का उपयोग शर्बत सलाद इत्यादी में किया जाता है वैसे तो नीवू के और भी उपयोग हैं दोस्तो लेकिन शर्बत सलाद आदी में इसका बहुतायत से उपयोग किया जाता है और उसके बाद अचार और जैम वगेरा भी नीवू के जो हैं वहर बहुत ही बनाये जाते हैं और पसंद किये जाते हैं लाइट नमबर सेवेन नीवू में विटमिन सी की प्रचूर मात्रा होती है या विटमिन सी जो है नीवू में दोस्तो बहुत ही अत्यधिक मात्रा में पाया जाता है इसलिए विटमिन सी की कमी को पूरा करने के लिए हमें नीवू अपने आहार में रोज सामिल करना चाहिए लाइट नमबर एट नीवू पानी पीने से हमें ताज की महसूस होती है दोस्तो नीवू पानी जो है वह नीवू की तासिर जो होती है वह ठंडी होती है और इसलिए इसे पीने से हमें जो है वह बहुत ज़्यादा एनरजी मिलती है और इससे हमें ताज की महसूस होती है लाइट नमबर नाइन यह गर्मियों में शरीर के तापमान को कम करता है दोस्तो नीवू का इस्तेमाल जो है वह गर्मियों में ज़्यादा किया जाता है क्योंकि यह जो है शरीर के तापमान को जो है वह थोड़ा कम कर देता है इसलिए बुखार होने पर भी नीवू दिया जाता है बहुत ही फायतमन्द होता है लाइन नमबर टेन यह शरीर के तापमान को कम करता है यह गर्मियों में ही नहीं किसी भी मौसम में नेवू को पीने से यह शरीर के तापमान को कम करता है और इसलिए खासकर गर्मियों में इसका इस्तेमाल किया जाता है लाइन नमबर 11 नीम्बू बाजारों में सभी मौसम में उपलब्ध होते हैं दोस्तों नीम्बू जो है वह सभी जगर और सभी मौसम में हर एक बाजार में कहीं भी आप चले जाईए आपको वहाँ नीम्बू आसानी से मिल जाएगा लाइन नमबर 12 नीम्बू का सेवन वजन कम करने में सहायक होता है दोस्तों नीम्बू जो है वह वजनी लोगों के लिए तो बहुत ही फाइदेमन चीज है क्योंकि खाली पेट इसका रस पीने से या नीम्बू पाने पीने से हमारे वजन को यह संतुलित करता है या कम करता है लाइन नमबर 13 बुखार में नीम्बू का रस अत्यांत फाइदेमन होता है दोस्तों क्योंकि नीम्बू हमें तुरंट एनर्जी देता है शरीर को जो है वह तुरंट लाव पहुचाता है और शरीर का तापमान भी कम करता है तो इस तरह से बुखार में नीम्बू का रस जो है वह बहुत ही हमारे शरीर के लिए फाइदेमन होता है लाइन नमबर 14 नीम्बू चेहरे की सुन्दर्ता को भी निखारता है दोस्तों नीम्बू से जो है हमारे सरीर के जहरीले तत्वों की सफाई हो जाती है और इस तरह से यह हमारे स्किन के लिए बहुत अच्छा होता है तो इस परकार से हमारे चेहरे की सुन्दर्ता भी इससे निखरती है दोस्तों इस तरह से आप नीम्बू पर जो है वह निवांदी लिखकर अपने एक्जाम में बहुत ही अच्छे मांक्स प्राप्त कर सकते हैं तो उमीद करती हूँ आपको यह वीडियो बहुत ही पसंद आई होगी तो एक लाइक करके मुझे मोटिवेट कर दीजिए और कमेंट सेक्षन में बताईएगा जरूर कि यह वीडियो आपको कैसी लगी और किसी टॉपिक पे आपको वीडियो चाहिए तो मुझे कमेंट सेक्षन में जरूर लिखिएगा कमेंट सेक्षन बिल्कुल भी फ्री है इसके कोई भी पैसे नहीं लगते हैं तो उस टॉपिक पे मैं जरूर से जरूर वीडियो बनाने की कोशिश करूँगी तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में किसी इंपोर्टेंट टॉपिक के साथ तब तक के लिए जैहीन वंदे मातरम